Hello Dosto नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम टीसीएस के बायबैक से रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं उससे रिलेटेड हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में कि क्या बायबैक के लिए हम टेंडर में अप्लाई करें या ना करें, ठीक है। इसमें क्या होगा, क्या हम फंस सकते हैं बुरी तरह, क्या हमारा इन्वेस्टमेंट फेल हो सकता है। तो दोस्तों ये सभी चीज़ें जो क्यूरी है जो आप लोगों के माइंड में होगी वो इसको मैं डिफाइन करने वाला हूँ, क्योंकि ये जो आप लोगों के ही दस से बारह ऐसे पर्सनल मैसेज आए थे दोस्तों आप लोगों की तरफ से ही कि जो बायबैक है क्या हम सर उसमें इन्वेस्टमेंट करें या नहीं करें, तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि टीसीएस में हम बायबैक में अप्लाई करें या नहीं करें। तो यही बोलना चाहूँगा कि Profit guru channel पे आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, वीडियो पसंद आ रहा वीडियो को लाइक करिए, और आपको निफ्टी, बैंक निफ्टी और स्टॉक ऑप्शन में अगर आपको ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट हमारे साथ करना है दोस्तों, अच्छा खासा पैसा बनाना है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में upstox एंड Angel broking का लिंक दिया है, आप वहाँ पर जाके फ्री में demat account open करवाइए और हमारे साथ ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट अच्छी तरीके से करिए दोस्तों, ठीक है। तो सबसे पहले आज हम परफॉर्मेंस देख लेते हैं टीसीएस का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों दिग्गज IT company है, उसका परफॉर्मेंस भी उसी प्रकार से, ठीक है। आज भी अगर देखेंगे तो ऑल टाइम का हाई लगाया उसने, यहाँ पर आप देख सकते हो अट्ठाईस सौ अंठानवे रुपये का अपना ऑल टाइम का अभी तक का बावन वीक का हाई, ये सब बोल सकते हो आप। आज का अगर परफॉर्मेंस देखेंगे तो zero point four eight percent की ते, तेज़ी पे बंद हुआ है, करीबन दो हज़ार आठ सौ इक्यावन रुपये के क्लोजिंग प्राइस दिख रही है। प्रीवियस क्लोज देखेंगे दो हज़ार आठ सौ अड़तीस रुपये, गैप अप ओपनिंग लिया था दो हज़ार आठ सौ अड़सठ रुपये का, ठीक है। यहाँ पर सॉरी अड़तीस रुपये है, अंठानवे का हाई लगा है दो हज़ार आठ सौ अंठानवे का और लो लगा है दो हज़ार आठ सौ छियासी रुपये छियालीस रुपये का, ठीक है। वहीं अगर हम मोमेंटम की बात करते हैं trade volume number of share में, तो आप देख सकते हो साठ लाख क्वांटिटी का वॉल्यूम हमें देखने को मिला। अब बावन वीक का हाई और बावन वीक का लो आप कंपेरिजन कर सकते हो। बाकी जो डिटेल है वो आप आपके हिसाब से भी देख सकते हो, क्योंकि कंपनी दिग्गज IT company है तो कोई दूसरी चीज़ तो इसमें डिफॉल्ट हो ही नहीं सकती है, ठीक है। यहीं से अगर हम बात करते हैं आज की डिलीवरी पैटर्न, तो आप देख सकते हो चौंतीस दशमलव छत्तीस परसेंट का डिलीवरी पैटर्न है। क्वांटिटी में अगर आप देखेंगे तो करीबन बारह लाख क्वांटिटी आपको देखने को मिल रही है, मतलब काफ़ी इंटरेस्टिंग डाटा है। स्टॉक में बाउंस बैक भी हमें एकदम से देखने को मिला। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पर आ जाती है कि क्या आप बायबैक में बुरी तरह फंस सकते हो, वो किस प्रकार से फंस सकते हो ये मैं आगे आपको बताता हूँ। एक उदाहरण देता हूँ पहले विप्रो का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों इसी महीने ग्यारह दिसंबर को बायबैक की रिकॉर्ड डेट थी विप्रो की, ठीक है। नंबर ऑफ शेयर कितने थे बायबैक में, करीबन तेईस करोड़ पच्चीस लाख क्वांटिटी, वो पिचहत्तर लाख क्वांटिटी हमें बायबैक में जाते हुए देखने को मिल रही थी, मतलब कंपनी इतने शेयर वापस परचेज कर रही थी। उसका शेयर प्राइस कितना था दोस्तों, चार सौ रुपये के पर शेयर के हिसाब से यहाँ पर क्या दिया जा रहा था दोस्तों, आपको बायबैक का दिया जा रहा था। करंट मार्केट के हिसाब से करीबन अगर आप देखेंगे ऑफर साइज था चार दशमलव सोलह परसेंट का। अब ये मैं आप लोगों को क्यों दिखा रहा हूँ, ये चीज़ें ऐसी हाल फिलहाल में हुई नहीं है, ठीक है। अब दिखाता हूँ, एक मिनट रुकिए। तो यहाँ पर देखिए प्राइस कितना चल रहा है दोस्तों, तीन सौ तिरसठ रुपये, मात्र तीन सौ तिरसठ रुपये। वो चार सौ रुपये का इन्होंने क्या रखा था, फ्लोर प्राइस रखा था बायबैक का, ठीक है। अब यहाँ पर जो क्यूरीज थी, जो दस से बारह में से जाए, उसमें से लगभग सेवेंटी परसेंट ऐसे इन्वेस्टर्स है जो बोल रहे थे सर हमारे पास इन्वेस्टमेंट नहीं है, तो हम क्या किसी से उधार लेके पैसा या लोन लेके पैसा ये ले ले और क्या हम टीसीएस के बायबैक में अप्लाई कर दे। सेम इसी तरह का मैंने एक वीडियो विप्रो के ऊपर भी पोस्ट किया था। अब देखिए इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें भी आईपीओ की तरह ही अप्लाई करना पड़ता है। आईपीओ में ऐसा रहता है दोस्तों, आईपीओ नहीं लगेगा तो आपका जो फंड रहेगा वो तो आपको रिफंड कर दिया जाएगा, लेकिन इसमें आपको शेयर खरीदना पड़ता है, ठीक है। शेयर खरीदने के बाद क्या होता है दोस्तों, टेंडर अप्लाई करना पड़ता है। वो टेंडर में अगर आप लोगों का चांस लगा, ठीक है, तो आपको बायबैक में दिया जाएगा, अगर नहीं लगा तो आप वहां पर अटक जाओगे। मान लीजिए किसी ने अगर 200 अभी 370 पे अगर बायबैक के लिए अप्लाई किया होगा, ठीक है, 370 पे बायबैक के लिए अप्लाई किया होगा, आज वो घूम फिर के कहां पर चल रहा है, मतलब वो पोजीशन लॉस में चल रही है, आपका इन्वेस्टमेंट पूरी तरीके से लॉस में चल रहा है। अगर यहाँ पर आप देखते हो तो इसका देखिए तीन सौ इक्यासी रुपये का बावन बिक का आई है। बहुत सारे इन्वेस्टर ने तीन सौ अस्सी, तीन सौ पिचहत्तर रुपये पर अपनी बिडिंग डाली होगी, ठीक है, तो वो आज फंस चुके हैं। मतलब उनका जो किसी ने अगर लोन लेके, किसी ने उधार लेके पैसा अगर मार्केट में डाला होगा, इस बायबैक में अप्लाई किया होगा, उसका लक से अगर बायबैक नहीं मिला उसको, ठीक है, तो वो तो आज फंस चुका है। तो यहाँ पर क्या है कि इसी प्रकार का खतरा रहता है। जो इन्वेस्टर पहले से था उसको अगर मिला हो तो वो उसके लिए अच्छी बात है दोस्तों, काफ़ी डिस्काउंट मिला करंट मार्केट के प्राइस के हिसाब से वहीं, लेकिन जो फंस चुका है वो आप फंस चुका है बिल्कुल ही। तो इसी प्रकार से हम टीसीएस भी एक बार नज़र डालते हैं। अब यहाँ पर देख सकते हो लाइव मिंट की साइट के ऊपर मैंने आप लोगों को लेके आया हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए टीसीएस सोलह हज़ार करोड़ का ये बायबैक है, ठीक है। ऑफर आज से ओपन हो चुका है, ठीक है। आज स्टॉक ने अट्रैक्शन पैदा करके अपना ऑल टाइम का हाई लगाया है, ठीक है। ऑल टाइम का हाई लगाने के बाद आप नीचे अगर डिटेल्स में देखोगे चीज़ तो इसमें देखने को मिल रहा है ये अठारह तारीख तक रहेगा दोस्त, मतलब आज अठारह तारीख को ये ऑफर चालू हुआ है, ठीक है, टीसीएस का। जो अगर आप देखेंगे तो तीन हज़ार पर शेयर के हिसाब से इन्होंने अपना बायबैक का प्राइस रखा है। मतलब किसी से अगर ये बायबैक ले रहे हैं, जिसका भी अगर बायबैक लगेगा वो तीन हज़ार पर शेयर रुपए उनसे लेगा, ठीक है। वहीं पर कंपनी पाँच दशमलव तीन करोड़ शेयर यहाँ पर मार्केट से वापस उठा रही है, ठीक है। तो करंट मार्केट प्राइस आप यहाँ पर देख सकते हो, जिससे क्या हो रहा है दोस्तों, बहुत लफड़ा ये हो रहा है कि इन्वेस्टर यही कह रहा है कि क्या सर मैं अब इसमें मेरे पास इन्वेस्टमेंट करने को पैसा नहीं बचा है, तो क्या मैं किसी से उधार ले लूँ, किसी से लोन ले लूँ। तो इसमें आईपीओ के जैसा ही रहता है दोस्तों, मिल गया तो आपका, नहीं मिला तो फिर आप अटक जाओ। कैसे? क्योंकि आपको बायबैक के लिए अप्लाई नहीं करना पड़ता, आपको बायबैक के लिए शेयर को खरीदना पड़ता है। आप शेयर आप इस प्राइस पर खरीदोगे, इस प्राइस पे खरीदोगे, ठीक है। मान लीजिए उसने उनतीस सौ, उनतीस सौ तीस, उनतीस सौ तक का हाई लगाया, ठीक है। उसके बाद वो आपने देखा होगा कंपनियां डिविडेंड भी देती है, जब भी डिविडेंड क्योंकि देने के बाद कंपनी के जेब से सीधा सीधा पैसा जाता है, तो डिविडेंड के बाद शेयर काफ़ी स्लिप होता है, काफ़ी करेक्शन आता है शेयर में, तो बहुत सारे इन्वेस्टर, बहुत सारे ट्रेडर्स वहाँ पर फंस जाते हैं। इसी प्रकार का करेक्शन इनमें भी देखने को मिलेगा। जैसे अभी आप लोगों के सामने प्रूफ दिखाया, चार सौ रुपये उन्होंने रखा था विप्रो का, ठीक है, तीन सौ साठ रुपये चल रहा है, मतलब यहाँ से चालीस पॉइंट नीचे चल रहा है। अब कोई ने तो यह सोच के लिया था, अब किसी ने तीन सौ पिचहत्तर, तीन सौ अस्सी पे लिया, अब वो तो अटक चुका है ना, वो तो लॉस में चल रहा है। अब वो जब तक वेट करेगा जब तक वो पोजीशन उसकी कॉस्ट पे नहीं आ जाती या जब तक वो प्रॉफिट में नहीं आ जाती, ठीक है। हाँ, जिसका सेफ पैसा है वो इसे अगर लॉन्ग टर्म के लिए इसमें अभी इन्वेस्टमेंट करता है तो लॉन्ग टर्म में तो आप लोगों को जोरदार परफॉर्मेंस मिलेगा, चाहे वो विप्रो हो, चाहे वो इन्फोसिस हो, चाहे वो माइंडट्री हो, चाहे वो टीसीएस हो, इसमें तो आप लोगों को शानदार प्रॉफिट मिलेगा। लेकिन गलती से किसी ने उधार लेके अगर पैसा लगाया और इन प्राइस पे बिडिंग डाला, ठीक है, हो सकता है टीसीएस कल की डेट में गिर जाए, किसी को नहीं पता दोस्तों, क्योंकि कंपनी के जेब से इतना पैसा डिस्काउंट दे रही है कंपनी। देखिए कितना डिस्काउंट दे रही है, करेंट मार्केट प्राइस अभी यहाँ पर चल रहा है ऑलमोस्ट दो सौ रुपये का यहाँ पर कंपनी डिस्काउंट प्रोवाइड करी, ठीक है। तो उस डिस्काउंट के पीछे बहुत सारे इन्वेस्टर इसमें फंसने वाले, ये होगा भी। अगर जो कोई अगर इसमें विप्रो में अगर फंसा हो, इसी प्रकार का अगर उसने फंडा अपनाया हो, तो वो कमेंट करके इस वीडियो में बता सकता है दोस्तों, ठीक है। बाकी किसी भी स्टॉक से रिलेटेड चीज़ें पूछना है आप उसके बारे में भी कमेंट कर सकते हो। बाकी आप डिटेल देख सकते हो, सोलह हज़ार करोड़ का ये बायबैक है, तीन हज़ार पर इक्विटी शेयर के हिसाब से बायबैक ले रहे हैं। यहीं पर अगर आप देखते हैं डिटेल्स में चीज़ें तो इतनी ही डिटेल इन्होंने बायबैक के रिलेटेड दी है, ठीक है। अब ये और ये क्लोज होगा करीबन एक जनवरी तक, मतलब यहाँ से बारह दिन पूरा यहाँ पर क्या चलेगा दोस्तों, ये बायबैक का पूरा जितना भी इनकी कंडीशन है, टर्म एंड कंडीशन, ये रहेगी लागू, ठीक है। तो जिसके कारण आप देख सकते हो कि टीसीएस में इस प्रकार का माहौल बना हुआ है। तो बाकी अगर अभी आप चार्ट देखेंगे तो चार्ट में तो वही देखने को मिल रहा है। देखिए ऑल टाइम हाई लगाया अट्ठाईस सौ नब्बे, अब किसी ने अट्ठाईस सौ पिचहत्तर में बायबैक के लिए पकड़ लिया होगा, ये उधार लेना पैसा। अगर मान लिया वो सेफ पैसा होगा तो वो कभी भी एग्जिट करे, कुछ भी हो दोस्तों, वो उसका पैसा है, उसको किस कहीं भी इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा। लेकिन कोई इंटरेस्ट से अगर पैसा लाएगा तो उसको अगर एग्जिट करना पड़ा, ठीक है, इस प्राइस पे जैसे लिया, फिर भर भर के क्वांटिटी ली, एग्जिट करना पड़ा। अभी देखिए चालीस पॉइंट तो अभी ही वो नीचे आ चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। ऑल टाइम का हाई अगर आप देखेंगे तो अट्ठाईस सौ नब्बे रुपये का यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, अट्ठाईस सौ अंठानवे रुपये का है। तो इसी प्रकार से दोस्तों आप लोगों को यही है कि आप अलर्ट रहिए, आप इसमें इन्वेस्टमेंट अगर करना चाह रहे हो तो लॉन्ग टर्म के लिए करिए, बायबैक के पीछे मत जाइए। आपका पैसा हो तो ही आप बायबैक के लिए अप्लाई करें, अदरवाइज आप किसी से उधार लिया हो पैसा, इंटरेस्ट पे लोन लिया हो पैसा, आप इसमें बायबैक के लिए अप्लाई मत करना, गलत तरीके से आप फंस सकते हो। आपका पर्सनल अगर पैसा है दोस्तों तो उसको डेफिनेटली आप यूज़ करिए और उसमें ईजिली तरीके से आप होल्ड भी करके रखोगे तो आपको कोई चिंता नहीं रहेगी, क्योंकि वो पैसा आप लोगों का है, ठीक है। बाकी लॉन्ग टर्म के लिए तो ये बेस्ट स्टॉक है दोस्तों, जो IT sector की दिग्गज कंपनी कहा जाती है, जिसका नाम है टीसीएस, ठीक है दोस्तों। तो ये अपडेशन था, इस अपडेशन के साथ अब मैं इस वीडियो को क्लोज करता हूँ। वीडियो क्लोज करते समय यही बोलूँगा, वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि डेली बेसिस पे इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट आप लोगों तक लाता रहता हूँ। Thank you दोस्तों।